अज़िए बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ आज मैं दोस्तों इस वीडियो में आपको कौन-कौन से कलाकार हैं जो पद्म भूसर से सम्मानित किये गए हैं जो कि काफी इंपोर्टेंट है ये वीडियो और इसमें से एक या दो कोश्चन एक्जाम में पूछे जाते हैं तो आएए दोस्तों हम लोग सुरू करते हैं यामिनी राय यामिनी राय जो एक चित्रकार के रूप में फेमस हैं और इन्हें 1954 इस भी में पद्म भूसर से सम्मानित किया गया था बहुत ही इंपोर्टेंट कलाकार हैं अक्सर एक जामों में पूछा जाता है डीपी राय चोधरी देवी प्रसाद राय चोधरी ये एक मुर्तिकार के रूप में फेमस हैं और इन्हें 1958 इस भी में पद्म भूसर से सम्मानित किया गया स्वेटेसलाव रोरिक ये एक चित्रकार के रूप में फेमस है और 1961 इस भी में इन्हें पद्म भूसर से सम्मानित किया गया राम किंकर बैज बहुत ही फेमस मुर्तिकार है मुर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं और इन्हें 1970 इस भी में पद्म भूसर से सम्मानित किया गया मकबूल फिदा हुसैन मकबूल फिदा हुसैन एक चित्रकार के रूप में फेमस है और इन्हें 1973 इस भी में पद्म भूसर से सम्मानित किया गया भावेश चंद्र सान्याल ये एक चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं और इन्हें 1984 वी में पद्म भूशर से सम्मानित किया गया जो कि बहुत ही इंपोर्टेंट कलाकार रहे हैं क्रिश्ड हैबर ये एक चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं और 1989 इस वी में 1989 इस वी में इन्हें पद्म भूशर से सम्मानित किया गया नारायन स्रीधर बेंद्रे इन्हें साट फर्म में एनस बेंद्रे बोलते हैं तो इन्हें जो पद्म भी भूशर मिला था 1991 इस वी में मिला था पद्म भूशर सम्मान जो मिला था 1991 इस वी में दो हजारशे यह चितरकार के रूप में फेमस है और दो हजार साथ में इन्हें पद्म भूशड से सम्मानित किया गया अकबर पदम स्री एक चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं और 2010 में इन्हें पद्म भूशर से सम्मानित किया गया राम कुमार एक चित्रकार के रूप में फेमस हैं और 2010 में इन्हें पद्म भूशर से सम्मानित किया गया क्रिफड खन्ना क्रिफड खन्ना जो है एक चितरकार के रूप में जाने जाते हैं 2011 में इन्हें पद्म भूशर से सम्मानित किया गया अर्पिता सिंग एक चितरकार के रूप में फेमस है 2011 में इन्हें पद्म भूशर सम्मानित किया गया जतिन दास एक चितरकार के रूप मे सम्मानित किया गया गुलाम मुहम्मद सेख एक चित्रकार के रूप में फेमस है 2014 में इन्हें पद्म भूशर से सम्मानित किया गया लक्षमरपय एक चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं 2014 में इन्हें पद्म भूशर से सम्मानित किया गया राम सुतार एक मूर्तिकार के रूप में famous हैं और 2016 में इन्हें पदमु भूशड से सम्मानित किया गया तो ये काफी important कलाकार हैं जो कि भारत के कलाकार हैं इंडियन आर्टिस्ट हैं जिन्हें पदमु भूशड से सम्मानित किया गया है तो दोस्तों, यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्याधा ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और सेर करें हमारे यूटूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तों इसी प्रकार से विजुल आर्ट से संबंदि इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोग के लिए लाता रहूंगा धन्यवाद दोस्तों